अस्सलाम वालेकुम, hindustani reporter में आपका स्वागत है। देश भर में लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है और आचार संहिता भी सब जगह लागू हो गई है। ऐसे में Thane Zille Me जो तीन लोकसभा चुनाव क्षेत्र आते हैं, ठाणे, कल्याण, भिवंडी, इनकी पूरी जानकारी, इसमें मतदाताओं की संख्या और चुनावी आचार संहिता के चलते क्या-क्या नियोजन किया गया है चुनाव आयोग की तरफ से, इसकी जानकारी देने के लिए सोमवार को ठाणे जिलाधिकारी कार्यालय में एक पत्रकार परिषद का आयोजन किया गया, जिसमें जिले के मुख्य चुनाव अधिकारी और जिलाधिकारी डॉक्टर राजेश नार्वेकर ने इस संबंध में पूरी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अब की बार यानी 2019 के इस चुनाव में पूरे Thane Zille Me 60 Lakh 94,308 मतदाताओं का नाम पंजीकृत किया गया है। ये नाम जो है वो मतदाताओं के तौर पर रजिस्टर्ड हुए हैं, जिनमें 2014 की तुलना में अब की बार जो है संख्या लगभग 5,80,783 से मतदाताओं की ज्यादा है, यानी 5,80,783 नए मतदाता अब की बार जो है इन तीन लोकसभा चुनाव में बने हैं और वो पहली बार अपना मतदान करेंगे, वोट करेंगे। अब इन 60,94,308 मतदाताओं में कितने पुरुष हैं, कितनी महिलाएं हैं, इसकी एक पूरा चार्ट हम आपको बता रहे हैं। इसके अलावा 2014 में मतदाताओं की संख्या कितनी थी, 2019 में अब कितनी है, उसी के अनुपात में, उसी के औसत के हिसाब से जो है पुरुष और महिला मतदाताओं की संख्या भी इसमें दी गई है। वहीं इसमें तृतीय पंथी या जिन्हें किन्नर कहा जाता है उनकी भी संख्या अच्छी खासी बड़ी है, वो भी आंकड़े यहाँ पर हम दे रहे हैं आपको। उम्र के अनुपात के हिसाब से, यानी कि 18 से 19, फिर 20 से 29, 30 से 39, ऐसा 10-10 साल के हिसाब से जो है उम, जो उम्र का जो एक ग्रुप है उसके अनुपात से कितने मतदाता हैं इस उम्र के, वो भी इस चार्ट में हम आपको बता रहे हैं। सरसरी तौर पर हम आपको बताएं कि इस लोकसभा चुनाव में Thane Zille के इन तीनों लोकसभा क्षेत्रों के अंदर ठाणे, कल्याण और भिवंडी, ये तीनों लोकसभा क्षेत्र हैं जिनमें 18 विधानसभा क्षेत्र आते हैं। हर एक लोकसभा क्षेत्र में 6 विधानसभा क्षेत्र हैं। भिवंडी में 6 हैं, ठाणे में 6 हैं और कल्याण में 6 हैं। कल्याण में जिसमें कलवा mumbra से शुरुआत होकर के कल्याण ग्रामीण, उल्हासनगर, कल्याण पश्चिम, ऐसे और ये अन्य जो है चुनाव क्षेत्र विधानसभा के उसमें आते हैं। इसी तरीके से सभी लोकसभा क्षेत्र के हैं। तो अब की बार जो 60 लाख चौरानवे हजार तीन सौ आठ मतदाताओं के नाम पंजीकृत हुए इन तीनों लोकसभा चुनाव क्षेत्रों में, इनमें पुरुष मतदाताओं की संख्या जो है वो अब की बार तैंतीस लाख बाईस हजार नौ सौ पैंसठ है, जो 2014 की तुलना में दो लाख छियासी हजार तीन सौ चौरासी से बड़ी है। 2014 में Thane Zille Me पुरुष मतदाताओं की संख्या जो है वो तीस लाख छत्तीस हजार पाँच सौ इक्यासी थी। इसी तरह से महिला मतदाताओं में अब की बार सत्ताईस लाख इकहत्तर हजार तीन महिला मतदाताओं की संख्या है। 2014 में यह संख्या थी चौबीस लाख छिहत्तर हजार नौ सौ बारह, यानी 2019 में इसमें दो लाख चौरानवे हजार इक्यानवे महिला मतदाताओं की संख्या बढ़ी है। वहीं हम आपको बता दें कि साठ लाख चौरानवे हजार तीन सौ आठ ये जो कुल मतदाता है, इनमें सबसे ज्यादा मतदाताओं की संख्या जो है वो 30 से उनचास उम्र के दायरे के लोगों की है। इस दायरे में आने वाले जो 30 से उनचास उम्र के दायरे वाले जो लोग हैं उनकी संख्या सबसे ज्यादा है। इसके अलावा चुनावी आचार संहिता का पालन करने के लिए क्या-क्या नियोजन किया है, इसकी जानकारी जिलाधिकारी राजेश नार्वेकर ने दी, जिसमें उन्होंने बताया कि लोकसभा चुनाव के पृष्ठभूमि पर जिले में कुल बहत्तर उड़न दस्ते बनाए गए हैं, जो फौरन जहां से भी शिकायत प्राप्त होगी या जहां कहीं भी कोई गलत मामला नजर आएगा वहां पर फौरन ये उड़न दस्ते जो है पहुंच करके कार्यवाही करेंगे। वहीं 21 वीडियोग्राफी करने वाली टीमें बनाई गई हैं। ये सारे नेताओं की, राजनीतिक दलों की चुनावी सभाओं को, उनकी पदयात्राओं को, उनकी रैलियों को, उनके रोड शो को कवर करेगी और इनके जितने कार्यालय बनाए जाएंगे चुनाव प्रचार के, उनको भी ये वीडियोग्राफी की टीमें जो है वो कवर करेगी। इनके अलावा बहत्तर टीमें ऐसी बनाई गई हैं जो इन तीनों लोकसभा चुनाव क्षेत्रों में, ठाणे, कल्याण और भिवंडी, इन तीनों लोकसभा चुनाव क्षेत्रों में बहत्तर टीमें अलग-अलग जगहों पर जो है विधानसभा क्षेत्रों के अनुरूप जो है इन्हें तैनात किया जाएगा। ये वहां पर जो है हमेशा के लिए चुनाव होने तक वहां पर मौजूद रहेंगी ये तमाम टीमें। इसके अलावा जिलाधिकारी राजेश नार्वेकर ने बताया कि उम्मीदवारों के विज्ञापनों के लिए भी एक समिति बनाई जाएगी, उसका नियंत्रण कैसा होगा और उसकी प्रमाणीकरण उसको जो कहा जा रहा है, यानी कि उसकी ये उम्मीदवार की ही ऐड है, ये किसी ने कुछ किया नहीं है, इसमें कोई मतलब गलत मामला नहीं है, ये साबित करने वाले जो चीजें रहेगी उसके लिए एक नियंत्रण समिति बनाई जाएगी। और खर्च पर उम्मीदवारों की तरफ से, राजनीतिक दलों की तरफ से चुनाव में जो खर्च किया जाता है उस पे देख रेख रखने के लिए, उसके ऊपर उसका लेखा जोखा लेने के लिए भी जिला स्तर पर एक संनियंत्रण समिति जो है उसमें एक नियंत्रण समिति का गठन किया जाएगा। और ये समिति या कमेटी जो है वो इस पर पूरा नज़र रखी हुई रहेगी। लोकसभा चुनाव की Thane Zille Me कैसी तैयारियां चल रही है, कितने मतदाता है, पुरुष महिला नौ मतदाता, और इसकी पूरी जानकारी जो सोमवार को ठाणे के चुनाव मुख्य चुनाव अधिकारी Thane Zille के और जिलाधिकारी राजेश नार्वेकर ने ली, क्या जानकारी दी, किस तरीके से चुनावी तैयारियां की गई है, इन सब की जानकारी देने वाली थी एक विश्लेषणात्मक आज की हमारी खबर। जल्दी हाजिर होंगे हम अपनी अगली खबर के साथ।